हेलो बच्चों, welcome to Padho India. आज हम करेंगे क्लास फर्स्ट की वीक नंबर टू की ReadingCampaign की Worksheet नंबर आठ और इसकी थीम है Flowers & Fruits, यानी फूल और फल। चलिए शुरू करते हैं इस Worksheet को सॉल्व करना। यहाँ देखिए, पर्ची देखो कूद लगाओ। रौनक गणतंत्र दिवस की परेड टीवी में देखने के लिए बहुत उत्साहित है क्योंकि वह इस बार परेड नए स्मार्ट टीवी पर देखने वाला है। बच्चों, एक बच्चा है रौनक, वह बहुत खुश है क्योंकि इस बार 26 जनवरी को उसके यहाँ पे नया टीवी आया है और वह उस नए टीवी में 26 जनवरी की परेड देखने वाला है। इसी खुशी में वह कूदने लगा। उसे कूदते हुए देखकर दीदी ने सोचा कि क्यों ना इसके साथ कूद लगाने वाला एक मज़ेदार खेल खेला जाए। उन्होंने 10 पर्चियों पर 1 से 10 तक के नंबर लिख दिए और रौनक को पर्ची में से संख्या देखकर कूदने के लिए कहा। साथ ही दीदी ने स्कोर बोर्ड भी तैयार कर दिया। इस तरीके का स्कोर बोर्ड तैयार कर दिया और उस पर पर्ची पर जो नंबर आया था वो लिखने के लिए कहा। यहाँ पर राउंड थे, कितनी बार उसने पर्ची उठाई, यहाँ पर पर्ची में कौन सी संख्या आई उसका शब्दों में लिखना था और यहाँ पर रौनक ने पर्ची में नंबर देख करके कितनी बार कूद लगाई उसको यहाँ लिखना था। जैसे पहली बार में जो पर्ची उठाई उस पर पाँच लिखा था तो रौनक ने पाँच बार कूद लगाई। दूसरी बार पर्ची उठाने पर सात संख्या आई तो रौनक ने सात बार कूद लगाई। फिर तीसरी बार में नौ नंबर की पर्ची आई, यहाँ पर हमने नौ अंक लिख दिया है। चौथी बार में चार नंबर की पर्ची आई तो रौनक ने चार बार कूद लगाई, यहाँ पर हमने चार को अंकों में लिख दिया। पांचवी बार में आठ नंबर की पर्ची आई, रौनक ने आठ बार कूद लगाई और आठ की संख्या को हमने यहाँ अंकों में लिख दिया है। आप भी इस खेल को खेलिए और दी गई तालिका को भरिए। अब बच्चों, आप भी इस खेल को खेलेंगे। आप भी क्या करेंगे, एक से लेकर दस तक की पर्चियों को बनाएँगे और बार-बार उस पर्ची को उठाएँगे। फिर उस पर्ची पे जितना भी नंबर आएगा आप उतनी बार कूद लगाएँगे और उसको अंकों में यहाँ लिखेंगे। जैसे मैंने पहली बार जो पर्ची उठाई उस पर दो लिखा हुआ आया, मैंने दो बार कूद लगाई और अंकों में दो लिख दिया। दूसरी बार में पाँच आया तो पाँच अंकों में लिख दिया। तीसरी बार में चार नंबर आया, यहाँ पर चार लिख दिया और चार बार कूद लगाई। चौथी बार में तीन नंबर लिखा हुआ आया तो यहाँ पर तीन लिख करके मैंने तीन बार कूद लगा ली। पांचवी बार में आठ वाली संख्या आई तो यहाँ पर हमने आठ लिख दिया है। बच्चों, यहाँ पर हमारी ये Worksheet खत्म होती है। अन्य विषयों की Worksheet के उत्तर के लिए आप हमारे चैनल Padho India को सब्सक्राइब ज़रूर करें।